दिव्य ज्योति ऑनलाइन सेशन में आज हम पढ़ने वाले हैं सब्जेक्ट हिंदी का चैप्टर नंबर है थर्ड, Chanda Mama. जब हम छोटे होते हैं तो आकाश में जो मून होता है, हम उसको क्या कह के बुलाते हैं? मामा। और बड़े होने के बाद भी हम उसको Chanda Mama को क्या कहते हैं? मामा ही कहते हैं। और उनको मामा करके ही बड़े हो छोटे हो कोई भी ऐसे Chanda Mama करके ही बुलाते हैं। यदि कभी चाँद आपके घर आ जाए तो आप उसके लिए क्या क्या करेंगे? अगर सपोज आपके घर अगर Chanda Mama कभी कभार आते हैं, अगर अचानक से आ जाए तो आप उसके लिए क्या क्या करोगे, इसके बारे में आपको सोचना है। ओके, यह एक कविता है। यहाँ पे कविता के बारे में कुछ दिया है। हम सब बचपन में चाँद को मामा कहते हैं, जैसे कि मैंने कहा उसी तरह से यहाँ पे भी बता रहे हैं। चाँद को मामा मानकर बहुत सी कविताएँ लिखी गई है, उनमें से ही एक कविता नीचे दी गई है। यहाँ पे देखो, ये छोटी सी क्यूट सी प्यारी सी आपकी तरह एक छोटी सी बच्ची है जो Chanda Mama से ढेर सारे उसके मन में जो सवाल है वो सवाल कर रही है, क्वेश्चन पूछ रही है Chanda Mama से, और उसके आंसर Chanda Mama भी क्या है दे रहे। सो चलो देखते हैं। Chanda Mama Chanda Mama जैसे ही होती है रात, आसमान में आ जाते हो तारों की सेना के साथ। यहाँ पे ये लड़की जो है Chanda Mama को क्या कह रही है, Chanda Mama Chanda Mama जैसे ही रात होती है आप क्या है आसमान में आ जाते हो, वो भी तारों की सेना के साथ। अकेले नहीं आते हो, कभी भी आते हो तो तारों की सेना को साथ लेकर ही आते हो। पर जैसे ही हुआ सवेरा, कहाँ चले तुम जाते हो। यहाँ पे वो फिर से एक क्वेश्चन करी कि सवेरे होते ही पता नहीं आप कहाँ चले जाते हो, एकदम से गायब ही हो जाते हो, कहाँ जाते हो आप? क्या सूरज से डर लगता है? वो क्या पूछ रही है ये जो लड़की है Chanda Mama से, क्या आपको सूरज, सूरज दादा जो है उनसे डर लगता है जो डर कर छिप जाते हो? तो आप क्या उनसे डर कर छिप जाते हो? फिर Chanda Mama ने कहा, चंदा बोला रात रात भर घूम घूम थक जाता हूँ। Chanda Mama ने क्या कहा, वो प्यारी सी नन्ही सी जो बच्ची है उसको Chanda Mama क्या कह रहा है कि मैं रात रात भर है ना घूमता रहता हूँ तो मैं बहुत ही थक जाता हूँ, इसीलिए जब आता सूरज मैं घर, घर जाकर सो जाता हूँ। जब, जब इसीलिए सूरज जब आता है तो मैं घर पे जाकर सो जाता हूँ। जैसे ही हम पूरे दिन में पूरा जो हमारा वर्क होता है वो फिनिश करने के बाद रात को सोते हैं, वैसे ही Chanda Mama रात को नहीं सोते, दिन में सोते हैं। आसमान में ही रहते हो, कभी उतर कर नीचे आओ। वो प्यारी सी जो ये लड़की है Chanda Mama से कह रही कि आप हमेशा जो है वो आसमान में ही रहते हो, कभी हमारे घर पे या फिर नीचे उतर कर भी तो आओ। कितनी सुंदर है यह पृथ्वी, मामा इसे देख कर जाओ।
ये जो पृथ्वी हमारी सृष्टि जो है, वो कितनी सुंदर है। आकाश तो है ही है, उसके साथ साथ जो पृथ्वी है, वो भी बहुत ही क्या है, सुंदर है। इसे भी आप एक बार जी भर के इसे देखो। जिस दिन भी तुम नीचे आओ तो मेरे घर भी ज़रूर आना। अगर आप जिस दिन भी नीचे आओगे, अगर आपका प्लान हो गया कि मुझे आज नीचे की सैर करनी है, पृथ्वी की सैर करनी है तो वो क्या है, आमंत्रण कर रही है कि तुम मेरे घर भी ज़रूर ज़रूर आना। मम्मी खुश हो जाएगी, दूध जलेबी खा कर जाना। देखो वो कैसे लालच दे रही है। मम्मी क्या है, मेरी बहुत खुश हो जाएगी तो आपको दूध जलेबी खाकर खिला कर ही भेजेंगी और आपको खाकर ही जाना है। सो बच्चों, समझ में आया यहाँ तक? ये जो लड़की है वो प्यारी सी Chanda Mama को क्वेश्चन कर रही है कि आप कितने अच्छे हो, आसमान में ही क्यों रहते हो और जब भी आसमान में आते हो तारों के साथ ही आ, सेना के साथ ही आते हो और जैसे ही सवेरा होता है पता नहीं डर कर कहाँ छिप जाते हो। चंदा, फिर Chanda Mama कहते हैं कि मैं दिन भर, रात भर जो है वो घूमता रहता हूँ तो मैं थक जाता हूँ, इसीलिए मैं घर जाके सो जाता हूँ। फिर लड़की क्या कहती बाद में कि कभी इस धरती पे भी आओ, ये पृथ्वी पे भी आओ, देखो हमारी पृथ्वी कितनी सुंदर है और अगर आप नीचे आओगे तो मेरे घर जो है आपको ज़रूर आना है, तो मैं आपको आओगे तो दूध जलेबी खाकर ही भेजूँगी। इस तरीके से यहाँ पे बताया गया है। सो आपको समझ में आया? समझ में नहीं आए तो ये वीडियो फिर से देखना है। Okay, thank you.